मूवी के स्टार्ट में रिसेच सेंटर दिखाया चाता है वहीं पर हमें एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम एलिसेब था और उसका इस रिसेच सेंटर में फिर्स डे था और वो पाई प्रोफेशन एक नर्स थी और उसका तुमें पूरी तरह से खयाल रखना होगा और हमेशा खुश रखना होगा इसलिए अब अलिसेबेट डॉक्टर वेस्ट के बाते मान जाती है और इसके बात मूवी पास्ट में जाती है ये साल है 2015 का हम पास्ट में मार्क को देखते हैं जहां पर उसके डॉक्टर उसको बताते हैं कि उसको कैंसर है और वो लास्ट थर्ट स्टेच पर है और उसके पास जीने के लिए अब सिर्फ एक साल है ये सुनकर मार्क बहुत ज़दा शौक्ट होता है मार्क को देखते हैं जो अपने गारी को लेकर रोड पर खड़ा हुआ था तब ही वहीं पर उसकी फ्रेंड आती है जिसको मार्क के कंडिशन के बारे में पता चलता है और वो उससे गले लेकर कहती है कि वो उसके बगए नहीं रह पाएगी और अब वो मार्क को अच्छा फिल करवाने के लिए उसके सबी फ्रेंड्स के साथ डिनर प्लाइन करती है लेकिन मार्क का इन सब चीज़ों पर कोई भी ऐसर नहीं हो रहा था वो उटता है और उटकर अपने रूम में टैबलेट लेने चला जाता है अब मार्क वापिस आता है और वापिस आकर अपने सबी दोस्तों को एक साथ साल पुराना आर्टिकल दिखाता है वो दिखाता है कि कुछ साइंटिस्स ने बायो आर्टिफिजल हार्ट बनाया था और उस आर्टिकल में ये लिखा था कि अगला एक्सपेरिमेंट वो इंसानों पर करेंगे जिससे इंसानों के भी और्गन्स बनाई चासकते हैं अब मार्क को मना नहीं था उसको और जादा जिन्दा रहना था और अब मार्क के रिसाइट करता है कि उपने सारी प्रॉपर्टी बेच कर फ्रोजन स्लिपिंग में चला जाएगा जानी के क्रायो स्लिप में और इसके बाद वो अपने फ्यूचर में ही उठेगा ताके फ्यूचर के लोग उसके सेल्स को रिजिनरेट कर दें टेकनोलिजी की मदद से उसको एक पर दूबारा से फिर सिंदा कर पाएंगे जो कि फ्यूचर में और ज़्यादा एडवांस हो चुके होगी मगर वहीं पर दूसी तरफ नहीं हो में मार्क के इस फ़सले से बिलकुल भी खुश नहीं होती वह ये चाहती थी कि मार्क अपने डॉक्टर का ट्रीटमेंट चारी रखे अब इस बात पर मार्क कहता है मेरे फादर को भी कैंसर था उन्होंने भी ट्रीटमेंट करवाया था मगर इसके बावजूद वो जिन्दा नहीं रह पाए थे और मैं ये नहीं चाहता कि मैं भी उन्हीं की तरह मर जाएं अब इस बात पर उसका एक फ्रेंड उसे कहता है कि डॉक्टर तुम्हे मरने के बाद ही इस स्टेज पर लेकर चा सकते हैं अब इस बात के लिए भी मार्क ने आईडिया सुचा हुआ था वो कहता है वो खुद को मार लेगा जिससे डॉक्टर को लीगल राइट मिल जाएगा उसके बोड़ी को क्रायोस्टेटिक स्टेज पर डालने के लिए अब इसके बाद हमें फ्यूचर में दुबारा से दिखाया चाता है कि जहां पर डॉक्टर वेस्ट अपनी टेक्नोलोजी से एक पूरे इंसान की बोड़ी को बना रहे थे और इसके बाद कुछ दिर बाद जो डॉक्टर वेस्ट ने अपनी टेक्नोलोजी से इंसान तयार किया था उसकी हाँ आँखे खुलते हुए देखते हैं और जिससरा न्यूबर्ण बेबी के पेट पर कोट लगी होती है और अब मार्क की बोड़ी पर भी ऐसी ही एक पाइप की तरह कोट लगी हुई थी जिससे मार्क को फूद सिप्लाई दी जा सकती थी और अगर ये पाइप उसकी बोड़ी से अलग हो गई तो वो कुछ ही केंटों के लिए सिंदे रह पाएगा इसके बाद मार्क को डॉक्टर्स वहाँ पर एक डिवाइस देते हैं ताके वो मार्क की जो पिछली जिंदगी थी उसकी यादों को एक मेमरी में स्टोर कर सकी जिसको डॉक्टर्स पूरी दुनिया को दिखाना चाते थी क्योंके मार्क वो इंसान था जिसको मरने के बाद तुबारा से जिंदा किया गया था हमने मुवी के स्टार्ट में नर्स ऐलिजबट को भी देखा था उसको मार्क की के एर हंडरे टेज्स तो करनी होगी अब सो दिन तक मार्क को इक रूम में ही रहना था इसी तरह आईसता आईसता दिन गुजर जाते हैं मार्क की हालत बहुत जज़दा इंप्रूव हो रही थी मगर मार्क अकेले रहने की वज़ा से बहुत जादा खुद को अकेला फिल करता था और अब उसको अपनी पिछली जिन्दगी याद आ रही थी नई हमी के साथ कुजारी हुए जिन्दगी और अपने दोस्तों के साथ की हुए मज़े और पाइटी मार्क ने जो अपने फिचर के बारे में सोच रखा था कि उसकी जिन्दगी बहुत ज्यादा अच्छी होगी मगर ऐसा उसकी फिचर में कुछ भी नहीं हो रहा था इन फेक्ट उसको चलने के लिए भी किसी के साहरे की जरूरत पर रही थी और अब इसी तरह आइस्ता इस्ता वक्त उजच जाता है उसके 100 डेस कंप्लीट हो जाती है और इसी बात की खुशी को सेलिबरेट करने के लिए डॉक्टर वेस अपनी पूरी टीम को मार्क के पास लाते है मार्क को एक बॉक्स दिया जाता है जिसमें उसकी सबी पुराइन चीज़े रखी हुई थी और अब उन सब चीज़ों को देखकर मार्क को अपनी पुरानी लाइफ शयादा रही थी यहां पर नियोमी का एक लेटर भी मिलता है जो वो लेटर ऐलिजबेट को पढ़ने के लिए देता है वो उसको पढ़कर सुनाती है जिसमें नियोमी ने लिखा था कि वो उससे बहुत ज्यादा प्यार करती है लेकिन मार्क बेशेक्सी सलीब में था लेकिन नियोमी की हालत उसके बगहर खराब हो जाती है और जब नेयोमी भी 10 साल की हुई थी तो उसने भी cryogenic sleep में जाने का फैसला किया था जिससे वो एक पर फिर मार्क के साथ अपने life start करना चाहती थी लेकिन अब जब वो नयोमी का letter सुनता है तो उसको बहुत ज़दा दुख होता है वो सोचता है कि कैसे उसने सिर्फ अपने बारे में ही सोचा और अब वो डॉक्टर से request करता है वो नयोमी के court के पास जाता है जहाँ पर उसकी body का रखा हुआ था मार्क डॉक्टर से request करने लगता है कि वो नयोमी को पहले की तरह जिंदा कर दे जैसे इसको जिंदा किया गया था मगर डॉक्टर ऐसा करने से मना कर देते हैं इस हालत का जमेदार समझ रहा था और वो और भी ज़दा उदास हो जाता है जिससे इसकी हालत और भी ज़दा खराब हो जती है अब वहीं पर सभी डॉक्टर्स मार्क के बिदलते हुए रिवाई को नोटिस कर रहे थे और इस पर डिसकुशन भी कर रहे थे अलिसबेट डॉक्टर से कहती है कि उन्हें मार्क को रिसर्च सेंटर से बाहर जाने देना चाहिए ताकि जब वो बाहर की दुनिया को देखेगा तो शायद वो नेयोमी को भूल जाएगा लेकिन डॉक्टर कहते हैं कि हमें मार्क को थोड़ा टाइम देना होगा ताकि वो खुदी से नेयोमी की यादों से बाहर निकल पाए मगर अब कहीं न कहीं अलिसबेट भी मार्क से अर्ट्रेक्ट हो रही थी और उसको उसकी बहुत जादा फिक्र हो रही थी अब एक दिन डॉक्टर वेस्ट के जाने के बाद मार्क उनके रूम की कीज चुरा लेता है उनके रूम में जाकर उसको वहाँ पर डॉक्टर वेस्ट की माइंट रीडर डिवाइस मिलती है वो जब उस डिवाइस को पहन लेता है तो उसको डॉक्टर वेस्ट के सबी पुरानी यादी और उनकी लाइफ में किये गए एक्सपेरिमेंट्स भी दिखाई दिने लगते हैं और यहीं पर मार्क को पता चलता है कि उससे पहले डॉक्टर वेस्ट ने लोगों पर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किये थे मगर डॉक्टर वेस्ट के सारे एक्सपेरिमेंट्स फेल हो जुके थे डॉक्टर वेस्ट ने लोगों को जिन्दा तो किया था मगर उनकी बॉड़ी में बहुत ज़्यादा वीकनेस थी जिसकी वज़से उन लोगों की डेथ हो गई थी लगिली मार्क पर किया गए एक्सपेरिमेंट्स सेक्सेस्वल हुआ और उसको कुछ भी नहीं हुआ था मार्क डॉक्टर वेस्ट से मिलने आता है और उनको आकर कहता है कि वह सब लोगों की डेथ के जिम्हेदार है जिन पर डॉक्टर वेक्स्ट ने सभी एक्सपेरिमेंट्स किये थे डॉक्टर वेक्स्ट अपनी सभी गल्दियों को एकसेप्ट कर लेता है अब कुछ टाइम के बाद मार्क तुबारा से नियोमी के स्लिपिंग पॉर्ट के पास जाता है और वहीं पर अलिसबेट भी आ जाती है मार्क उसको अपनी पुरानी लाइफ के बाते बताता है कि कैसे उसने क्रायोचेनिक स्लिप में जाने से पहले अपनी जान दे दी थी और जहर पी लिया था और आगे वह बताता है कि उसने अपनी फ्यूचर लाइफ को ऐसा बिलकुल भी नहीं सोचा था जैसे उसके फ्यूचर लाइफ चल रही थी और अब उसको जैसे जिन्दगी मिली है उसके पुरानी जिन्दगी जैसे बिलकुल भी नहीं है और अब वो एलिसबेट से हेल्प मांगता है ताके वो खुद की जान दे सके और वो इस पेंट से बाहर निकल पाए मकर एलिसबेट रोते हुए उससे मना कर देती है क्योंकि एलिसबेट भी कही न कही मार्क से प्यार करने लगी थी और अब जब मार्क अपने रूम में आ जाता है तो अलिसबेट भी उसके पास आती है और उसके गले लग जाती है और साथ ही उसके कान में उस मैडिसन का नाम भी बता दीती है जिसे पीकर वो अराम से मर जाएगा और मार्क अब रिसर्च सेंटर के लाद में जाता है और वहाँ पर वो अलिसबित की बताई हुए मैडिसन तूडने लगता है और अब जब वो जहर पीने वारा था तब ही उसको अपने लाइफ का फ्लेश पे एक नज़र आता है जहां पर उसने पहने भी जहर पीकर अपनी जान दे दी थी और अब मार्क वो बोटल लेता है और दोबारा से नियोमी के स्लिपिंग पोर्ट के पास आ जाता है अपनी यादों को याद करते हुए वो मैडिसन पी लेता है और साथी साथ स्लिपिंग बोर्ट के पावर सुप्लाई को काड़ देता है ताकि अगर नियोमी को भी जिंदा किया गया तो वो भी इनी फुल्जूल एक्सपेरिमेंट का हिस्सा बन जाएगी और अब वो उदर ही बैठ कर अपने मरने का इंतजार करता है इसके बाद हमें मुवी के लास्ट में दिखाया जाता है मार्क के जबाइस खुलती हैं तो उसके सामने सबी डॉक्टर से डॉक्टर वेस्ट इसको बताती है तुम्हें कैंसर से नहीं मरना था इसलिए तुमने जहर बीकर अपनी जान दे दी दूसरी जिनदगी के लिए और अब तुम इस अपनी दूसरी जिनदगी को बरबाद मत करो साइसी टेकनोलजी ने तुम्हें अपनी लाइफ को जाने का एक और चांक्स दिया है तुम इस चांक्स को जाया नहीं कर सकते और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है तो लाइक शेर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीचेगा